Hello everyone, very very good evening. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Teaching Wallah पर, जहां पर थोड़ा सा टाइमिंग चेंज है लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं CTET की क्लास के साथ में। CTET का प्रैक्टिस सेट वन आपको देखने को मिल रहा होगा, पहली क्लास है CTET की। तो स्टार्ट हम लोग बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से करेंगे। थोड़ा सा लेट हो गया है पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग जल्दी से ज्वाइन कर लो एक बार फिर से। और आज की क्लास में कौन से क्वेश्चन रहने वाले, कौन सा सेट रहने वाले वो देखेंगे। तो पक्षियों से रिलेटेड आज आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सभी के सभी पक्षी, वही ना, तोता उड़, मैना उड़, चिड़िया उड़, आज ये खेलने वाले हैं। और आपको बहुत सारे पक्षियों के नाम पता चलेंगे, उनकी प्रॉपर्टीज पता चलेंगी और ये सारे के सारे आपको बता देते भैया जितने भी बिहार वाले हैं साथी की कह ये सोचे बिहार वाले कि अरे मेरा क्लास तो लिया ही नहीं। आपकी बुक में भी पक्षियों से रिलेटेड क्वेश्चन थे, में भी पक्षियों से रिलेटेड क्वेश्चन थे। मैंने जो है एक साथ में ही दोनों को कंबाइन कर दिया है। तो एक बार जल्दी से जुड़ जाइए सभी लोग। बहुत बढ़िया, जितने लोग पहले पढ़ चुके हैं, जितने लोग पहले से क्वालिफाइड हैं, बहुत अच्छी बात है। हम लोग स्टार्ट करेंगे, एक बार नई बात करेंगे पहले प्रैक्टिस पे, पेपर में, जिसमें कि कभी आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन मिलेंगे, कभी आपको जो है मिक्स क्वेश्चन मिलेंगे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो भाई CTET के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहते हैं, ये तो आप जानते ही हो। तो स्टार्ट करें एक बार जल्दी से, सभी लोग थम्स अप करेंगे। एलॉन अनन्या, मस्त झकर, सत्यमेव जयते, दीपक, सात्विक, ऑल इन वन, जल्दी से। चलो ठीक है, अब तो कमेंट भी हमें दिखने लगे हैं, तो फोन वोन को रख दिया जाए, पूरी एनर्जी को क्लास में लगाया जाएगा। एक बार सभी लोग थम्स अप करेंगे और देखेंगे आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न साइंस, साइंस का क्लास कब से होगा? तीन दिन EVS की क्लास होगी, तीन दिन साइंस का क्लास होगा, तो जुड़ना ना भूले हमारे साथ, ठीक है। यूपी वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं क्या बिहार में? कर सकते हैं, नहीं सॉरी नहीं कर सकते हैं, लेकिन बात वही ना कि अगर आपके पास में कुछ सोर्स हो वहां पर रहने वहने वाला, अगर बना लेते हो निवास प्रमाण पत्र तो दे देना। बताएंगे choose the incorrect bird feature. गलत पक्षी, गलत पक्षी नहीं होते, पक्षी तो सारे सही होते हैं, लेकिन पक्षी की गलत विशेषता कौन सी लिखी है ये बताने। They breathe through their lungs, पक्षी जो होते हैं वो अपने फेफड़ों से सांस लेते हैं।
फोर चैम्बर्ड हार्ट, चार कक्षी हृदय होता है। Uses the viviparous technique to reproduce, पुनरुत्पादन के लिए विविपेरस तकनीकी का उपयोग करते हैं, या फिर नन ऑफ दी, जल्दी से बताएंगे। इसी के साथ में आपको पता होगा पक्षियों की जो हड्डियां होती हैं वो खोखली होती है। अच्छा, डेली हम लोग छह बजे जुड़ेंगे, टाइमिंग कैसी लगी आपको ये बताएंगे एक बार से। वो टाइमिंग डेली शाम को छह बजे जुड़ेंगे, पूरा काम वाम करने के बाद में, पूरे दिन की थकान के बाद में छह बजे हम लोग पूरी एनर्जी से शाम को जुड़ने वाले हैं। जो भी टाइम मिलेगा हम लोगों को उसी में कुछ ना कुछ धमाल मचाएंगे, है ना। तो शाम को सुबह के टाइम पर जो क्लास होती है आपको वो करनी है, और शाम को छह बजे EVS की क्लास में आपको जुड़ना है। सीटेट गुरुजी भी है हमारे साथ में, सात्विक शांति बहुत बढ़िया। बर्ड्स जो है हमारे विविपेरस नहीं होते हैं, ओविपेरस होते हैं, ठीक है। पक्षी जो हमारे होते हैं वो विविपेरस नहीं होते हैं, वो ओविपेरस होते हैं। मीन्स की विविपेरस कौन से होते हैं? जो बच्चे देते हैं। पक्षी हमारे क्या होते हैं? जो अंडे देते हैं, है ना। पक्षियों के क्या होते हैं? ये पक्षी जो है अंडे देने वाले होते हैं, ऐसे लिख, ठीक है, अंडे देने वाले होते हैं तो ओविपेरस होते हैं। बाकी आपको पता है जो पक्षी होते हैं लंग्स के थ्रू सांस लेते हैं। फोर चैम्बर हार्ट, इसको रट लीजिए, चार चैम्बर हार्ट होता है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऑफिस से चार बजे छुट्टी होती है तो आ, आ, सी वाला ऑप्शन आपको मिल सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी सबसे बड़ा घोंसला बनाता है? ठीक है, जल्दी से बताएंगे। अंकित, सात्विक, साक्षी, राखी, सत्यमेव जयते, मोनू। सबसे बड़ा घोंसला कौन बनाता है? कह दो सबसे बड़ा घोंसला हम बनाते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पर पक्षियों की बात करी जा रही है और पक्षियों का घोंसला, हम लोगों के घरों की बात नहीं करी जा रही है, ठीक है। इंसान घर बनाते हैं, पक्षी घोंसला बनाते हैं, इतना तो जानते ही होंगे। डव, फाख्ता पक्षी, डव को ही कौन सा पक्षी कहा जाता है? तो सबको फिगर के साथ में भी मैंने ऐड कर ली, इनकी थ्योरी ऐड है, आपको मिलेगी। कौवा हो गया, गौरैया हो गए, चील हो गई। तो सबसे बड़े घोंसले की बात करी जाए, चार ऑप्शन में आप देखोगे कि सबसे बड़ा घोंसला किसका बनता है, तो ये चील का घोंसला, ठीक है, चील का घोंसला सबसे बड़ा घोंसला बनता है। और इसकी मुख्य विशेषता क्या होती है? चील के घोंसले की मुख्य विशेषता क्या होती है? ये जितने भी पेड़ होते हैं सबसे ऊंचे पेड़ में, ठीक है, ये, ये कौन से पेड़ में? सबसे ऊंचे पेड़ में घोंसला बनाता है, ठीक है, सबसे ऊंचे पेड़ में घोंसला बनाता है चील। आ गई बात समझ में? तो सबसे ऊंचे पेड़ में घोंसला चील बनाता है और सबसे बड़ा घोंसला भी कौन बनाता है? तो चील बनाता है। अगले प्रश्न पर चलेंगे। निम्नलिखित में से किस पक्षी का घोंसला लालटेन के आकार जैसा दिखता है? लालटेन के आकार का घोंसला बताएंगे जल्दी से। लालटेन के आकार का घोंसला कबूतर, वीवर पक्षी जिसको बुनकर पक्षी भी कहते हैं।
ईगल, ठीक है, जिसको बाज कहते हैं, या फिर दर्जन पक्षी, टेलर बर्ड। बताएंगे जल्दी से, जल्दी से बताएंगे। लालटेन के आकार जैसा दिखता है किस पक्षी का घोंसला? लालटेन के आकार का घोंसला किसका बनता है ये बताएंगे। लालटेन के आकार के घोंसले की बात करी जाएगी तो वीवर पक्षी हमारा, वीवर पक्षी जो बुनकर पक्षी होता है, ये लालटेन के आकार का घोंसला बनाते हैं। कुछ इस प्रकार का लालटेन के आकार का इनका घोंसला बना हुआ होता है, ठीक है। वीवर पक्षी, बुनकर पक्षी जो है हमारा कुछ इस प्रकार का घोंसला बनाते हैं जो कि लालटेन के आकार के होते हैं। लास्ट में इस पूरी क्लास की समरी रखी हुई, वन लाइनर में आप पढ़ लोगे पूरा का पूरा। तो आप सभी को पता है ये नर वीवर पक्षी के बारे में आपकी एनसीईआरटी में, आपकी बिहार की एससीईआरटी में, ठीक है, ये सारी चीजें लिखी हुई हैं। तो क्या चीजें हैं कि जो दो होते हैं, इसमें मेल भी होती है, फीमेल भी होती है, ठीक है, मेल भी होते हैं और फीमेल भी होती है। तो मेल के पास ना कुछ काम होता है। नर वीवर पक्षी जो है बहुत सारे घोंसले बनाती है और इनकी मादा वीवर जो होती है ना थोड़ी सी स्मार्ट होती है, वो ये कहती है कि जो हमें सबसे अच्छा घोंसला लगेगा, जो हमें सबसे अच्छा घोंसला लगेगा हम उसमें जा करके अंडे देंगे। नर वीवर पक्षी अपने अपने घोंसले बनाते हैं, ठीक है। मादा वीवर उन सभी घोंसलों को देखती है जो उसमें से सबसे अच्छा लगता है उसमें ही अंडे दे देती है। और ये किस तरीके का घोंसला, ये जो है लालटेन के आकार का घोंसला। कौन से आकार का? आप लालटेन तो सब लालटेन में पढ़ाई वढ़ाई भी करे होगे बचपन में। लालटेन के आकार का घोंसला वीवर पक्षी बना। अगला प्रश्न, question number four, which of the following bird makes nest by stitching two leaves together? कौन सा पक्षी है जो कि दो पत्तियों को आपस में सिल करके घोंसला बनाता है? कौन सा पक्षी है जो कि आपस में दो पत्तियों को सिल करके घोंसला बनाता है? गौरैया, ऑक्टोपस, उल्लू या फिर टेलर बर्ड? बताएंगे। निभा, सात्विक, सत्यमेव जयते, सत्य की ही जीत होती। बिल्कुल मन लगा के पढ़ो, ना लगे तो अच्छा, ना लगे तो किसी और पे लगाओ। ये देख, यही तो सत्य का ज्ञान दे रहे हैं, ना लगे तो किसी और पे लगाओ। गुड इवनिंग नेहा, बताएंगे क्या हो जाएगा? नाम से क्लियर है। हमारे जो दर्जी होते हैं हम लोगों के कपड़े सिलते हैं, है ना, हम लोगों के कपड़े सिलते हैं। ऐसे पक्षियों में टेलर पक्षी है, दर्जन पक्षी है जो कि अपने दो पत्तों को सिल करके अपना घोंसला बनाती है। तो डी वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। कुछ इस तरीके से आपको दर्जन पक्षी के कुछ इस तरीके से आपको दर्जन पक्षी देखने को मिलती है, ठीक है। इसकी क्या विशेषता होती है दर्जन पक्षी का? तो जैसा नाम वैसा काम। वह अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सिल लेती है और उससे बीच में बनी थैली में अंडे जो देने के लिए तैयार करती है। और जो ये थैली आपको दिख रही है ना, बढ़िया से गुलगुली सी थैली बनाती है और उसी में ही अपने अंडे देती है। ये आपके दर्जन पक्षी की विशेषता होती है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे, which of the following bird makes its nest between stones. पत्थरों के बीच में, ठीक है, पत्थरों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है और घोंसला बनाने के बाद में अंडे देता है पत्थर के बीच में? कटफोड़वा, गौरैया, भारतीय रॉबिन या फिर फाख्ता पक्षी। पत्थर के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है, जल्दी से बताएंगे। पत्थर के बीच में अपना घोंसला कोई है अपना? टॉपिक वाइज करवा रहे, बिल्कुल मैम टॉपिक, हाँ टॉपिक वाइज हम आपको क्वेश्चन करवा रहे हैं और टॉपिक वाइज में प्रैक्टिस सेट वन है। मतलब ऐसे मैंने सोचा है एक एक हफ्ते करके करेंगे, एक हफ्ते टॉपिक वाइज, फिर एक हफ्ते मिक्स, फिर एक हफ्ते टॉपिक वाइज, फिर एक हफ्ते मिक्स। इस तरीके से तैयारी आपकी होगी, बस आपको ये रहना है। मैम ये सब है भगवान, चलो बहुत मस्ती हो आपकी क्लास। अच्छा कोई बात नहीं, फर्स्ट क्लास है तो शायद लोग खुश हैं वजह से मस्ती कर रहे हैं, लेकिन भाई कमेंट्स हम ज़्यादा देख नहीं रहे, लिमिट में मस्ती करना सब, ठीक है। पत्थरों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाते हैं? तो इंडियन रॉबिन, ठीक है। पत्थर के बीच में अपना घोंसला कौन बनाते हैं? तो इंडियन रॉबिन अपना जो घोंसला है पत्थरों के बीच में बनाते हैं। ये देखो इंडियन रॉबिन को ही कलचिड़ी भी कहा जाता है, कलचिड़ी या इंडियन रॉबिन, है ना, कलचिड़ी या फिर इंडियन रॉबिन, क्योंकि पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाती है, ठीक है। किसके बीच में? पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाती है। और ये घोंसले में पौधों की नाजुक टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई, ये सब बिछा लेती हैं, ठीक है, ये सब बिछा लेती हैं और साथ ही साथ ये छोटे छोटे कीड़े भी खाती हैं। इनकी चोंच अंदर से लाल रहती है, तो कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है, नाम कलचिड़ी है लेकिन चोंच लाल है इनकी, ठीक है, ठीक है कि नहीं ठीक है। तुम्हें मॉनिटर, सुदक्षिणा कह रही है मुझे क्लास मॉनिटर बना दो, ठीक है सुदक्षिणा मॉनिटर है, जो भी जो है दो तीन मॉनिटर बनाने पड़ेंगे जिस हिसाब से संख्या हमें दिख रही है, जिस हिसाब से बातें हमें दिख रही, तीन चार मॉनिटर बनाने की जरूरत है, क्यों सुदक्षिणा, ठीक है। तो कलचिड़ी या फिर इंडियन रॉबिन की बात करेंगे तो इनकी चोंच कैसी होती है? अंदर से लाल होती है, ये है आपकी कलचिड़ी। किसके बीच में घोंसला बनाती है? पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाती है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पेड़ के तने में छेद करके अपना घोंसला बनाता है? पेड़ के तने में छेद करके अपना घोंसला कौन बनाता है? बारबेट, गौरैया, इंडियन रॉबिन या फिर नन ऑफ these. पेड़ के तने में छेद करके अपना घोंसला कौन बनाता है? तने में सोचो इतनी चोंच खतरनाक नुकीली है, तुम लोगों को लग जाए तो क्या करें, क्या ही तुम्हें किस तरीके से काटेंगी। जब सोचो पेड़ में छेद कर देती हैं, पेड़ में छेद कर देते हैं तो तुम लोगों को तो नोच ही ले हैं। इस तरीके की होती है। जल्दी से बताएंगे कौन सा पक्षी है ये जो पेड़ के तने में, तो बारबेट, जिनको कठफोड़वा भी कह दिया जाता है। क्या कह देते हैं, क्या कह देते हैं इनको? कठफोड़वा भी कह दिया जाता है, जो कि पेड़ के तने में छेद करके अपना घोंसला बनाती है, ठीक है, पेड़ के तने में छेद करके अपना घोंसला बनाती है। ये है बसंत गौरी।
ये है बसंत गौरी कटफुड़वा, ठीक है, ये भी वही वाला काम करती हैं, वही कहा जाता है बसंत गौरी, देख रहे हो सुंदर सुंदर दिख रही है बसंत गौरी। क्या है बसंत गौरी की क्या विशेषता होती है बताएंगे? एलॉन, खुशबू, दीप्ति, प्रियंका, दीपक, सात्विक, मनीषा। गर्मियों में टुक टुक करते रहते हैं, पेड़ के तने में गहरा छेद बना करके उसमें अंडे रखते हैं। पेड़ के तने में बहुत सारा गहरा छेद बना देंगे, फिर उसमें अंडे जा करके देते हैं। इनको कटफोड़वा भी बसंत गौरी, मतलब ये जो है बसंत गौरी हो गई, कटफोड़वा हो गई, ये सभी क्या है, ये सभी क्या है, बारबेट हो गई, वही कहते हैं। ये सब पेड़ के तने में जो है अपना घोंसला बनाते हैं। याद रहेंगे कि नहीं याद रहेंगे? इनका भी समरी लास्ट में आपको एक पेज में हमने लिख दिया है इकट्ठे से ही, तो आप लोग वहां से पढ़ सकते हो। भैया ज्यादा बातें नहीं कर रहे हो, हमें ऐसा लग रहा है जैसे औरतें आई हैं, पांच पंच लगाए बैठी हैं, ऐसा क्यों, ऐसा कुछ तो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपना घोंसला सबसे ऊंचे पेड़ की चोटी पर बनाता है? सबसे ऊंचे पेड़, अच्छा सोमेन दीक्षित, ठीक है। कौन सा पक्षी अपना घोंसला सबसे ऊंचे पेड़ चोटी पर? चील, डव, चील है, ये बाज है, बाज, फाख्ता, चील या फिर गिद्ध। कौन सा पक्षी अपना घोंसला पेड़ के सबसे ऊंचे पेड़ की चोटी पर, ठीक है, सबसे ऊंचे पेड़ की चोटी पर तो चील हो जाएगा। ठीक है, देखो दो क्वेश्चन बैक टू बैक आएंगे, आपको इसको समझना है। अपना घोंसला सबसे ऊंचे पेड़ की चोटी पर कौन बनाता है? तो चील बनाता है। और हाँ, पहले अगला क्वेश्चन कह रहा है कौन सा पक्षी पेड़ की सबसे ऊपरी शाखा पर अपना घोंसला बनाता है? दो क्वेश्चन है, दोनों ध्यान दीजिएगा, दो क्वेश्चन है, दोनों ध्यान दीजिएगा। पेड़ की सबसे ऊपरी शाखा पर अपना घोंसला कोयल, कौआ, मैना या फिर उल्लू। तो पेड़ की सबसे ऊपरी शाखा पर घोंसला कौआ बनाता है। तो दो फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं, चील और कौआ के बारे में। चील और कौआ के बारे में। चील जो है सबसे ऊंचे पेड़, मतलब जितने पेड़ आपको दिख रहे होंगे उसमें से सबसे ऊंचा पेड़, सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला बनाता है, सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला। और कौआ जो होता है ये जो है ऊंचे पेड़ की ऊंचे पेड़ की सबसे ऊपर की शाखा पर, मतलब सबसे ऊपर वाली डाली पर, सबसे ऊपर ही रहेंगे, सबसे ऊपर की शाखा पर। समझ में आया? ऊंचे पेड़ की सबसे ऊपर की शाखा पर कौवा अपना घोंसला बनाते हैं। ये तो चील सबसे ऊंचे पेड़ की पर अपना घोंसला, कौवा जो है पेड़ की ऊंची शाखा पर, वो नहीं ऊंट ऊंचा, ऊंट की पीठ ऊंची, है ना, ऐसे करके आपको समझना है। एक चील है सबसे ऊंचे वाले पेड़ पर और कौवा है पेड़ की, मतलब नॉर्मल पेड़ भी होते हैं, उनकी सबसे ऊपर वाली डाली पर घोंसला बनाते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। चलेंगे अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपना घोंसला नहीं बनाता है और कौवे के घोंसले में अंडे देता है? मैना, कोयल, उल्लू या फिर डव। क्या ये बताएंगे कौन सा पक्षी अपना घोंसला नहीं बनाता है, कौवे के घोंसले में अंडे देते हैं? कौवे के घोंसले में अंडे कौन देते हैं? तो ये है कामचोर, कोयल। कोयल है काली दिखती है, है ना, कायल, कोयल भी काली, कौवा भी काला, लेकिन क्या होता है, कौवा थोड़ा मेहनती होते हैं। अच्छा ये वैसे भी चलो कुछ नहीं, कौवा जो है थोड़ा मेहनती होता है, ठीक है, तो सोचता है मेरी आवाज कर्कश है, कौन मेरे लिए जो है घोंसला बना करके देगा हमको, है ना, तो खुद ही मेहनत से घोंसला बनाता है। कोयल मीठा मीठा बोल करके उसी के घोंसले में अंडे दे देती है। बी वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। टेन, निम्नलिखित में कौन सा पक्षी जमीन को खोद करके उसमें अपना घोंसला बनाता है? जमीन को खोद करके, शुतुरमुर्ग, मुर्गी, बतख या फिर कोई भी नहीं। जमीन को खोद करके अपना घोंसला कौन बनाता है? जमीन को खोद करके अपना घोंसला कौन बनाता है? जमीन को पहले थोड़ा काम करेंगे फिर उसमें घोंसला बनाएंगे। बताएंगे भैया काहे इतना बातें कर रहे हो। ठीक है, जमीन को खोद करके अपना घोंसला कौन बनाता है? ये ऑस्ट्रिच हो जाएगा, शुतुरमुर्ग। अच्छा इसी में साइंस में क्या पढ़ते हो, सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है? सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है? तो शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। होती है कि नहीं होती है? जमीन को खोद करके उसमें अपना घोंसला कौन बनाता है? तो शुतुरमुर्ग बनाता है, ऑस्ट्रिच बनाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सा पक्षी कैक्टस के पौधे पर अपना घोंसला बनाता है, या कह सकते हैं कांटों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है? कैक्टस के बीच में, कैक्टस के पौधे पर अपना घोंसला या कांटों के बीच में, गौरैया, गिद्ध, फाख्ता या फिर मुर्गी। बताएंगे, बताएंगे इसको। कैक्टस के पौधे पर अपना घोंसला कौन बनाता है? कांटों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है? हाँ सुदक्षिणा मॉनिटर है क्लास की, भाई सब लोग सुन लो, सुदक्षिणा मॉनिटर है क्लास की।
ठीक है, तो ये सबको शांत करवाएंगी, सब लोग शांत हो जाओगे। ठीक है, कैक्टस का, कांटों के बीच में तो ये फाख्ता पक्षी हो जाएगा। ठीक है, फाख्ता पक्षी जो है कांटों के बीच में अपना घोंसला बनाता है, ये है फाख्ता पक्षी। ठीक है, ये है फाख्ता पक्षी। और फाख्ता जो है कैक्टस के कांटों के बीच या फिर मेहंदी की मेड़ में अपना घोंसला बनाते हैं। तुम सब पता कैसी वाली बातें कर रहे हो, जैसे वो नहीं होता स्कूल में सुबह से लेकर के शाम तक की पढ़ रहे होते हैं, फिर लास्ट वाला डायरी वाला लेक्चर होता है, डायरी डायरी वाली क्लास के पहले वाले क्लास में इतनी खुशी और इतना शोर रहता है क्लास में कि अब तो छुट्टी होने वाली है। भैया के कह रहे हैं ऐसे क्वेश्चन आएंगे केवीएस में, ये ये CTET की क्लास चल रही है, ठीक है, तो वैसा वाला तुम लोग जो है तूफान पूरे कमेंट में बचाए हो, इतनी बातें कर रहे हो, इतनी क्या ही बताएं। ठीक है, चलो फाख्ता जो है कैक्टस के कांटों के बीच में या फिर मेहंदी की मेड़ में जो है अपना घोंसला बनाते हैं। चलो अगले प्रश्न पर, पोल आपको परसों से मिलेगा। में से कौन सा पक्षी पुरानी और सुनसान इमारतों में अपना घोंसला बनाते हैं? पुरानी और सुनसान इलाकों में गिद्ध, पतंग, पतंग मतलब ये चीज की बात कर रहे हैं, ये बाज की बात कर रहे हैं या कबूतर। कौन सा पक्षी पुरानी और अच्छा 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 पुरानी और सुनसान इमारतों में अपना घोंसला कौन बनाते हैं? भैया जितने भी पढ़ने वाले हैं ना, ये सब चुप तो होंगे नहीं, क्योंकि हम तो कितना भी बोलेंगे। सब लोग ना अपना कमेंट ऑफ कर लो और पढ़ाई पे ध्यान दो। जितने भी सीरियस कैंडिडेट है, क्योंकि बहुत सारे तो इसमें पास हैं, तो लोग CTET पहले से पास है, तुम लोग को पागल बना रहे हैं, पढ़ने नहीं देंगे। ठीक है, बहुत सारे लोग पास हैं इसमें, पहले से ही सोचते हैं हम तो देख आते हैं, चल को ऐसे कर क्लास देख लेते हैं, CTET में अब कोर्स तो नहीं होता है। तो आप जितने भी सीरियस कैंडिडेट हो, कमेंट ऑफ करके अपना कॉपी पेन के साथ में पढ़ाई करना। ठीक है, सुनसान पुराने इलाकों में घोंसला कौन बनाता है? तो ये कबूतर बनाते हैं। ठीक, कबूतर बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन ये देखो, ये है कबूतर, ये जो है पुराने मकान या खंडहर में अपना घोंसला बनाते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलेंगे। थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी सबसे बड़ा अंडा देता है? सबसे बड़ा अंडा कौन देता है? चील, मतलब ये बाज के बारे में, बाज नहीं, ये चीलें लिख लो, चील, शुतुरमुर्ग, कौवा या फिर बतख। अरे सबसे बड़ा अंडा कौन सा पक्षी देता है? <coughs> ठीक है, कोई बात नहीं सुदक्षिणा, तुम पढ़ते रहो। कौन सा पक्षी सबसे बड़ा अंडा देता है? तो शुतुरमुर्ग का अंडा। एक जोक भी तुम लोगों ने पढ़ा होगा, एक जोक भी पढ़ा होगा, सबसे बड़ा अंडा कौन देता है? मास्टर जी अंडा देते हैं ना, जीरो जीरो वाला अंडा, मास्टर जी जो अंडा देते हैं, बड़ा अंडा। लेकिन ऐसा अंडा होता किसका है? तो शुतुरमुर्ग का अंडा। ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को 270 डिग्री पर घुमा सकता है? 270 डिग्री पर अपना गर्दन कौन घुमा सकता है? उल्लू, शुतुरमुर्ग, कबूतर या फिर कोई भी नहीं।
270 डिग्री पर अपना अपनी गर्दन को कौन घुमा सकता है? सोचो 270 या 270 से ज्यादा या 360 तक की अपनी गर्दन को कौन घुमा सकता है? तो ये है उल्लू। ये तुम्हें नहीं बोला जा रहा है कि तुम उल्लू हो, बाकी तो तुम समझदार हो ही, ठीक है। ये है उल्लू जो कि अपनी गर्दन को 270 डिग्री पर, लेकिन पता है क्या, जब एग्जाम वगैरह आते हैं ना तो हम लोग ऐसा चाहते हैं कि हमारी गर्दन 270 तक घूम जाए ताकि टीचर को पता ना चले कि हम मुड़ रहे हैं, केवल मेरी गर्दन ही मुड़ जाए, है ना। तो उल्लू जैसी हरकतें कभी कभी हम लोग कर लेते हैं, करने की कोशिश करते हैं पर हो नहीं पाती। ये देखो अपनी गर्दन पीछे तक घुमा सकते हैं, देख रहे हो तुम लोगों को देख रहे हैं, ये अपनी आंखों से तुम लोगों को देख रहे हैं। चलो आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपने शिकार को 8 मीटर की दूरी से देख सकते हैं? कौन सा पक्षी जो है अपने शिकार को 8 मीटर दूरी से देख सकते हैं? चील मतलब ये बाज, ईगल बाज है। चील, गिद्ध, उपरोक्त सभी बताएंगे जल्दी से। नेहा, राखी, सात्विक, एलोन, आदर, सोनी, सम, समायरा सभी बताएंगे कौन सा पक्षी अपने शिकार को 8 मीटर दूरी से देख पाते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेघा, बधाई हो भाई। मिठाई मिठाई तुम लोग खिलाते नहीं हो। डी वाला आंसर, डी वाला आंसर, अपने शिकार को 8 मीटर की दूरी से देख सकते हैं, ठीक है। ये कौन हो जाएंगे? चील, बाज, गिद्ध, ठीक है। चील, बाज, गिद्ध ये जो है 8 मीटर की दूरी से देख सकते हैं। ये देखो इनकी विशेषताएं, चील, बाज, गिद्ध हमसे 4 गुना अधिक दूर तक देख पाते हैं, ठीक है। चील, बाज, गिद्ध हमसे 4 गुना अधिक दूर पर देख पाते हैं। गिद्ध जो है ना, ध्यान से, गिद्ध मरे हुए जानवरों को खाकर जगह साफ करते हैं और आकाश में ऊंचाई पर उड़ते हैं, ठीक है, आकाश में ऊंचाई पर उड़ते हैं। जमीन पर पड़ी कोई चीज किसी चील को 1 से 2 किलोमीटर की दूरी से ही दिखाई दे जाती है। ध्यान दीजिएगा, कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा इन पॉइंट्स पर, ठीक है। बातें करने वालों बातें करते रहने देना, पढ़ाई करने वाले अपना ध्यान इसी पर लगाना, ठीक है। जमीन पर पड़ी कोई चीज किसी चील को 1 से 2 किलोमीटर की दूरी से ही दिखाई दे जाती है। गिद्ध मरे हुए जानवरों को खाकर जगह साफ करते हैं और आकाश में ऊंचाई पर उड़ते हैं। और जो चील बाज गिद्ध है हमसे हमसे 4 गुना दूरी से देख पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी मानव आवाज की नकल कर सकता है? मानव आवाज की नकल कौन? मोर, तोता, सनबर्ड या फिर कोई भी नहीं। होते हैं ना घर पे कुमिया जिसको कह दिया जाता है। टाइ, टाइगर पक्षी है दीपक, हम पक्षियों की बात कर रहे हैं आज।
आज हम पक्षियों की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं शेर देख सकता है। आज सिर्फ पक्षी, तोता उड़, मैना उड़ और चिड़िया उड़, यही होगा सिर्फ, आज कुछ भी बातें नहीं होगी। कौन सा पक्षी मानव आवाज निकाल सकता है, मानव की तरह नकल कर सकता है? तो तोता है ना, तोता करता है, ठीक है। तो बी वाला आंसर, बी वाला आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। प्रियंका, शांति, महिमा, प्रतिभा, अंकित। चलेंगे अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? बाज, सनबर्ड, बारबेट या फिर मोर? कौन है देशद्रोही जो इसको गलत करेगा? हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? सोमेन, रजनी, प्रतिभा, सुदक्षिणा, महिमा, बताएंगे जल्दी से। हमारा राष्ट्रीय पक्षी पीकॉक, हमारा राष्ट्रीय पक्षी है मोर, ठीक है, हमारा राष्ट्रीय पक्षी है मोर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 18, कौन सा रात्रिचर पक्षी है? रात्रिचर पक्षी कौन सा है? मोर, कौवा, उल्लू, मैना। रात में जो चलता है रात्रिचर पक्षी कौन सा है? प्रतिभा, दीपक, प्रियंका, सोनी, सुदक्षिणा, रजनी, बताएंगे रात्रिचर पक्षी कौन सा हो जाएगा? रात्रि पक्षी वही उल्लू जो कि 270 डिग्री तक अपनी गर्दन को घुमा सकते हैं, ठीक है, जो कि 270 तक अपनी गर्दन को घुमा सकते हैं, ये आपका हो जाएगा उल्लू, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी मछलियों को खाता है? ऐसा कौन सा पक्षी है जो कि मछलियों को खाता है? बारबेट, कबूतर, चील या फिर नीलकंठ? बताएंगे कौन से पक्षी हैं जो कि मछली खा जाते हैं? कह दो हम भी तो मछली खाते हैं, लेकिन हम तुम्हें नहीं, मछली पक्षी पूछ रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बता रहे थे तो, तो हमें बहुत खुशी हुई। तो ये नीलकंठ, ठीक है, नीलकंठ देखा है कि नहीं देखा तुम लोगों ने, ये बताओ। समायरा, खुशबू, प्रियंका, नीलकंठ देखे हो कि नहीं देखे हो? तो नीलकंठ है, ये मछली खाते हैं, ठीक है, ये मछली को खा लेते हैं, मछली को खा लेते हैं। अगला प्रश्न, कौन सा पक्षी अपना घोंसला बनाता है तो पेड़ की शाखा से लटकता हुआ, एक लालटेन के आकार का, एक लटकता हुआ घोंसला। तो पेड़ की शाखा से लटकता हुआ sunbird, Indian robin, tailor bird या फिर चील? बताएंगे जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर। सब ले सकते हो, सभी लोग क्लास ले सकते हो। पेड़ की शाखा से लटकता हुआ घोंसला कौन बनाता है? ठीक है, नीलकंठ लिख लेना भैया, किंगफिशर लिखे हुए, मजा आ गई, ठीक है। कौन सा पक्षी पेड़ की शाखा से लटकता हुआ घोंसला? ध्यान रखिएगा सनबर्ड, ये है, ये है सनबर्ड आपकी पेड़ की शाखा से। शक्कर खोरा जिस है।
हाँ, शक्करखोरा या सूर्य पक्षी या सनबर्ड, ठीक है, शक्करखोरा कह दो, चाहे सूर्य पक्षी कह दो, चाहे सनबर्ड कह दो, ये किसी छोटे पेड़ या झा-, झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाते हैं, ठीक है। ये किसी छोटे पेड़ या फिर डाली, बहुत ऊंचे ऊंचे वाले पेड़ पे, छोटे पेड़ या फिर झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाते हैं। घोंसले में बाल, बारीक घास, पतली टहनियां, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ की छाल, इसके टुकड़े और कपड़े के चीथड़े होते हैं। यहाँ तक कि मकड़ी के जाल भी होते हैं, ठीक है, यहाँ तक कि मकड़ी के जाल भी इसमें जो है लपटे हुए होते हैं, उससे अपना घोंसला बना लेते हैं। आ रही समझ में कि नहीं समझ में आ रही है? Question number twenty one, question number twenty one, वह पक्षी जो झटके से अपनी गर्दन को आगे पीछे घुमाता है। झटके से अपनी गर्दन को आगे पीछे कौन घुमाता है? उल्लू, कोयल, गौरैया, मैना। झटके से अपनी गर्दन को दो सौ सत्तर तक, ये हमारी पीडीएफ आपको, अ, उस पे मिलेगी एप्लीकेशन पे। अ, क्या बोल रहे थे, भुलवा देते हो तुम लोग। कह रहे थे दो सौ सत्तर डिग्री से अधिक तक की अपनी गर्दन को कौन घुमा लेता है? उल्लू घुमा लेता है। और झटके से अपनी गर्दन को कौन घुमाता है? तो मैना घुमाती है, ठीक है। झटके से अपनी गर्दन को मैना घुमाती है, पता है कि नहीं पता है? आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, एक पक्षी जिसके सिर पर शिखा होती है, शिखा क्लास वाली नहीं, शिखा शिखा, ठीक है। बारिश से पहले वह जोर जोर से रोने लगता है, ठीक है, और नाचता भी है। उसके हरे पंख होते हैं और उन पर नीली आंखें होती हैं, ठीक है। उस पक्षी का नाम बताएं, कौन सा पक्षी है? बाज, गिद्ध, तोता, मोर। कौन सा पक्षी है? कौन सा पक्षी है? राधे राधे कृष्ण, खुशबू पांडे, दक्षिणा। मजा आ गई, क्यों भुलवा देते हो, हैं? तो मजा आ गया, इनको मॉनिटर बनाया गया था, देख रहे हो, तो मॉनिटर बना बनाया गया था। चलो इसको बताओ, एक पक्षी जिसके सिर पर शिखा होती है, बारिश के पहले वो जोर जोर से रोने लगते हैं, ठीक है, वो है मोर, हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर। हाँ, क्लास वाली नहीं, डी वाला आंसर। चलेंगे अगले प्रश्न पर, ट्वेंटी थ्री, उस पक्षी का नाम बताइए जिसका विवरण इस प्रश्न में दिया गया है। देखिए क्या है, कौन से कथन को पढ़िए। हरे पंख हैं, हरे पंख हैं, किसी भी आवाज को कॉपी कर सकते हैं, अमरूद और हरी मिर्च भी उनको खिलाई जाती है। ध्यान से पढ़ना, हरे पंख हैं, किसी भी आवाज को कॉपी कर सकते हैं, अमरूद और हरी मिर्च खिलाई जाती है। कौवा है, कोयल है, तोता है, कबूतर है। हाँ, अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम क्या।
देख रहे हो विनोद? चलो आगे बताएंगे इसको। हरे पंख किसी भी आवाज को कॉपी कर सकते हैं। अमरूद और हरी मिर्च खिलाएं इनको। किनको खिलाना है? किनको खिलाना है? तोते राजा को, मिट्ठू मियाँ को, है ना, क्योंकि इंसान की आवाज। ये सब प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पत्थरों के बीच में अंडे देते हैं? पत्थर के बीच में अंडे कौन दे देता है भाई? कौवा, कबूतर, इंडियन रॉबिन या फिर दर्जन पक्षी। पत्थर के बीच में कौन अंडे देता है? भानु, अंशु, दीप्ति, जितेंद्र, सुदीप, महिमा, आ, सभी बताएंगे। देव, एलॉन, प्रतिभा, सभी बताएंगे। पत्थर के बीच में अंडे इंडियन रॉबिन। पत्थर के बीच में अंडे कौन देता है? तो पत्थर के बीच में इंडियन रॉबिन। ये है इंडियन रॉबिन, अभी पढ़ा चुके हैं इनको, कलचिड़ी भी कह देते हैं। इंडियन रॉबिन, कलचिड़ी पत्थरों के बीच में अपना घोंसला बनाती हैं। के घोंसले में पेड़ की नाजुक टहनी, जड़े, ऊन, बाल, रुई सब बिछा दो, ठीक है। छोटे छोटे कीड़े भी खाती हैं। और अभी बताया इनकी चोंच कैसी होती है? इनकी चोंच अंदर से लाल होती है। इनकी चोंच कैसी होती है? तो अंदर से लाल चोंच होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से किस जानवर के सामने के दांत जीवन भर बढ़ते रहते? थोड़े जानवर आ गए हैं बीच में, पता नहीं कहाँ से, है ना, जानवर कहाँ से जाने बीच में। किस जानवर के दांत सामने से दांत जीवन भर बढ़ते रहते हैं? सांप के, गाय के, बिल्ली के या फिर गिलहरी के? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे तो गिलहरी हो जाएगी। साथ ही साथ चूहे के भी दांत जीवन भर बढ़ते रहते हैं, ठीक है, चूहे के भी दांत जो है बढ़ते रहते हैं, इसलिए कुछ ना कुछ कुतरते रहते हैं। और गिलहरी भी है आपकी। ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से किस पक्षी का घोंसला मादा पक्षी नहीं नर पक्षी बनाता है? मादा पक्षी घोंसला नहीं बनाता है, नर पक्षी घोंसला बनाता है। वीवर पक्षी, उल्लू, मोर, गौरैया। बताएंगे जल्दी से, जल्दी से बताएंगे इस वाले प्रश्न का उत्तर। मादा पक्षी नहीं नर पक्षी बनाता है, ये है नर वीवर। मेहनती, मेहनती पक्षी, पक्षा कहेंगे, क्या कहा जाएगा इनको? तो पक्षी कहेंगे या पक्षा कहा जाएगा? ये तो मेल हुए ना, ठीक है। तो किस पक्षी का घोंसला मादा पक्षी नहीं नर पक्षा बनाता है? तो ये वीवर पक्षी हो जाएंगे, ठीक है। चलेंगे अगले प्रश्न पर। अगले प्रश्न पर कुछ नहीं चलना है। अब एक शॉर्ट में समरी, ठीक है, एक रिवीजन, एक शॉर्ट में समरी है, एक रिवीजन है। सबसे बड़ा घोंसला कौन बनाता है? सबसे बड़ा घोंसला कौन बनाता है? तो चील बनाता है, ठीक है। लालटेन के आकार का घोंसला कौन बनाता है? तो वीवर पक्षी बनाता है। लालटेन के आकार का घोंसला वीवर पक्षी। लटकने वाला घोंसला कौन बनाता है? तो सूर्य पक्षी।
ठीक है, लटकने वाला घोंसला कौन बनाता है? तो सूर्य पक्षी। कांटों के बीच में घोंसला कौन बनाता है? तो ये फाख्ता पक्षी, डब पक्षी हो जाएगा। ठीक है, कांटों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है? तो ये फाख्ता पक्षी। पेड़ की ऊंची शाखा में अपना घोंसला कौन बनाता है? पेड़ की ऊंची डाली में अपना घोंसला तो कौवा बनाता है। पेड़ के तने में छेद बना करके घोंसला कौन बनाता है? तो ये बारबेट, जिसको कठफोड़वा कहते हैं। ये पेड़ के तने में छेद बना करके घोंसला कौन बनाता है? तो ये बारबेट कठफोड़वा हो जाएगा। पत्थरों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है? तो ये इंडियन रॉबिन हो जाएगा। ठीक है, पत्थरों के बीच में अपना घोंसला कौन बनाता है? तो इंडियन रॉबिन। दो पत्तियों को सिल करके अपना घोंसला कौन बनाती है? तो ये दर्जिन पक्षी हो जाएगी। ठीक है, दो पत्तियों को सिल करके अपना घोंसला कौन बनाती है? तो ये दर्जिन पक्षी हो जाएगी। तो ये कंप्लीट पक्षी थी ना। बिहार सुपर टेट वालों को पक्षी इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत है ना CTET वालों को जरूरत है। ये जितने क्वेश्चन के फॉर्म में बन सकते थे हर टाइप का क्वेश्चन आपको यहाँ पर करवा दिया गया है, उससे रिलेटेड थ्योरी करवा दी है, साथ ही साथ एक समरी लास्ट में रिवीजन हमने करवा दिया है, जिसको पढ़ करके जितने भी अभी तक के क्वेश्चन सॉल्व किए वो सारे के सारे हो जाएंगे। तो आज की क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर से बताएंगे। ठीक है, आज तो तीस प्रश्न थे आपके बीच में, धीरे धीरे करके आपको आ, कल से मतलब डेली क्लासेस भी रही हैं। बाकी आज की क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर से बताएंगे। ऐसे अब हम लोग यूट्यूब पर दो टाइम मिलेंगे, एक तीन बजे मिलेंगे और शाम को छः बजे मिलेंगे। ठीक है, तो कैसा रहा टाइमिंग भी मेरे अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छी थी। बहुत सारे लोग जो है घर का काम वाम करके बिल्कुल सारे सारी चीजें होंगी नेहा, बस शुरुआत हुई है तो इसी तरीके से ऐसा ना हो कि सब सर के ऊपर से चला जाए। एक नहीं कि खुशी खुशी एक अच्छी शुरुआत होनी चाहिए, ऐसा ना लगे कि कुछ आ ही नहीं रहा। साठ प्रश्न क्या आपको पता ही, मेरी क्लास में तो दो दो सौ प्रश्न भी होते हैं, तो आप सब तो जानते ही हो। Thank you so much, take care, bye bye. पढ़ते रहिए, बाकी जुड़ना ना भूले हमारे साथ। साइंस की क्लास तीन बजे जरूर ज्वाइन किया करो, साइंस की क्लास आगे भी मिलेगी। तीन दिन CTET के लिए, तीन दिन science. Take care, bye bye, पढ़ते रहिए, सीखते।